कैम्प लेकिन हो सकता है कि लेफटनेंट सिंग का स्क्वाड वहा कैद हो एक टेंट लाल टेन की रोशनी में चमक रहा है ये तलाश शुरू करने के लिए एक अच्छी जगा हो सकती है उस छोटे से टेंट की तंग जगा में एक साइट टेबल, एश्ट्वे, एक जलती हुई सिग्रेट और कुछ बक्सों के उपर गैस वाली लाल टेन रखी थी पर सबसे ज़रूरी था एक कैदी जो रसियों से बंधा हुआ था लेफटनेंट सिंग की टुकडी का सबसे कम उम्र का जवान जिसे इतनी बुरी तरह पीटा गया कि उसका चेहरा काला और नीला पड़ गया उसमें शायद थोड़ा होश बाकी था सर, उन्होंने दुसरों को बंधी बना दिया रवी ने कहा रिपोर्ट बाद में फॉजी, पहले तुम्हें छुडाना होगा नहीं सर, दुसरों को आपकी मुझ से ज़ादा जरूत है मैं किसी को पीछे नहीं छोड़ता फॉजी लिप्टनेंट सिंग, रवी के पैरों से रस्सी खोलने लगते हैं देर हो गई सर, पीछे देखे एक दुश्मन सिपाही टेंट में आता है और लिप्टनेंट सिंग को पीछे से पकड़ लेता है टेंट में उनके बीच संघर्ष होता है और बगसे गिर जाते हैं बगसों पर रखी लाल टेन गिर कर टोट जाती है और उससे गैस निकलने की आवाज के साथ हवा में बगभू फैल जाती है रवी निकलो यहां से लिप्टनेंट सिंग रवी को खोलना चाहते है पर देखते हैं कि वो बेहोश है रवी कोई प्रतिक्रिया रही लिप्टनेंट सिंग लड़ रहे थे पर जवान तब तक बुरी तरह बेहोश हो गया था लेटनेंट सिंग उस जलते टेंट से बच निकले नहीं सर्य, दूसों को आपकी मुझ से ज़ादा ज़रूत है रवी की ये शब्द लेटनेंट सिंग के कानों ने गूंज रहे थे लगता है आज मुझे लेसी के उस पार जाना हो गए कर दो खार जायच के लोगता है